पालक पनीर हम सबकी बहुत ही फेवरेट डिश होती है और इसे बनाने का तरीका भी बहुत आसान होता है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ restaurant style palak paneer की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल तरीके से और स्वाद ऐसा कि हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा।
आज का ये वीडियो है in collaboration with Maggi masala magic. तो चलिए आज के सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग पालक पनीर की रेसिपी को शुरू करते हैं।
पालक पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर पानी गर्म किया है। पानी जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे पालक। तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम पालक के पत्ते लिए हैं, इसके जड़ को मैंने काट दिया है और अच्छे से वॉश कर लिया है। तब हम क्या करेंगे, जैसे ये पानी गर्म हो जाएगा हम इसमें ये पालक डाल देंगे। आप चाहिए तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे नमक का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। और पालक डालने के बाद ना हमें इसे अच्छे से डिप करना है और उसके बाद आधे मिनट के लिए छोड़ देना है। जैसे ही पालक सॉफ्ट हो जाएंगे हम इसे ऐसे निकाल देंगे स्ट्रेनर में। ध्यान रहे पालक को ज़्यादा नहीं पकाएं, नहीं तो इसका कलर जो है वो डार्क हो जाएगा। और अगर आपको इसे और हरा रखना है ना, मतलब पालक की जो करी है वो आपको और ज़्यादा हरी चाहिए, तो आप इसे बर्फ़ वाले पानी में भिगो के रखें और उसके बाद निकाल के ब्लेंड करें। तो जब तक पालक ठंडा हो रहा है तब तक हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। तो एक पैन में यहाँ पे एक से दो चम्मच तेल गरम करें। तेल की जगह आप घी या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा यहाँ पे ये पनीर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम यानी टू फिफ्टी ग्राम पनीर लिया है। उसके मैंने ऐसे स्क्वायर शेप में पीसेस कर लिए हैं। तो पनीर डालने के बाद ना हम क्या करेंगे, इसे हल्का सा फ्राई करेंगे। पालक पनीर में अगर आप पनीर को फ्राई नहीं करेंगे तो भी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है, लेकिन बहुत लोगों को कच्चा पनीर पसंद नहीं होता है, इसीलिए आप इसे हल्का सा ऐसे शैलो फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए पनीर के ऊपर जैसे ही हल्की सी गोल्डन लेयर आई है ना, वैसे ही मैंने इसे निकाल लिया। अगर आप इसे ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये चिवी हो जाएगा। तो पनीर को हमने निकाल दिया है, पालक को हमने उबाल लिया है। अब हम क्या करेंगे कि सेम पैन में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ा सा पका लें। जैसे ही जीरा पक जाएगा हम इसमें ये सारी सब्जियां डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने ये दो हरी मिर्च ली है, दो इंच अदरक लिया है, बारह लहसुन की कलियाँ, एक बड़ा प्याज और एक बड़ा टमाटर लिया है मैंने। अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे पहले हरी मिर्च डाल देंगे और लहसुन अदरक, इन तीनों को तेल में थोड़ा सा भून लेंगे जीरा के साथ। और जैसे ये थोड़ा सा पक जाएगा ना तब हम इसमें डाल देंगे प्याज और टमाटर एक साथ। हमें प्याज टमाटर लहसुन अदरक का पेस्ट बनाना है। तो जब आप इसे भून के बनाएंगे तो सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। प्याज टमाटर डालने के बाद हमें इसे दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे भून लेना है, जब तक कि प्याज टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाए। आप चाहिए तो थोड़ा यहाँ पे नमक ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्याज टमाटर को हमने भून लिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा हो जाने के लिए रख देते हैं। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम सबसे पहले पालक का पेस्ट बना लेते हैं, क्योंकि पालक जो है वो ठंडा हो गया है ना। तो यहाँ पे पालक को मिक्सर जार में डाल दें और अगर आपको लगता है कि इसमें पानी की ज़रूरत है, बिना पानी के नहीं पिसेगा, तो आप इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे ब्लेंड कर लेती हूँ।
तो ये हमारा पालक का पेस्ट जो है वो बन के तैयार है, ये देखिए। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में, क्योंकि मुझे सेम जार यूज़ करना है ना प्याज टमाटर का पेस्ट बनाने के लिए। तो यहाँ पे इसे अलग रख दें और सेम जार को क्लीन करके या फिर इसी में ये प्याज टमाटर जो हमने भून के रखा है वो डाल देंगे। इसमें भी पानी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि जब भी आप कोई मसाला बनाए और वो नहीं पीसे तो आप उसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। तो पनीर को हमने फ्राई करके रखा है, पालक का पेस्ट बना लिया और ये प्याज टमाटर का पेस्ट बना लिया। तब हम चलते हैं पालक पनीर बनाने के फाइनल प्रोसेस में, जहाँ पे हम गैस ऑन करके एक पैन में चार चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल को हल्का ही गर्म करें, ज़्यादा गर्म नहीं करें, क्योंकि हमें इसमें हल्दी और लाल मिर्च डालना है। तो तेल ज़्यादा गर्म हो जाएगा ना तो मसाले जल जाएंगे, इसीलिए यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखें और जैसे ही तेल हल्का सा गुनगुना हो जाए तब आप इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च डाल दें। इससे सब्जी का कलर अच्छा आता है। आप चाहिए तो इसे बाद में भी डाल सकते हैं। तो हल्दी और लाल मिर्च जैसे ही मिक्स हो जाएगा हम इसमें ये पेस्ट डाल देंगे जो हमने प्याज टमाटर का बना के रखा है। ये देखिए, तो नॉर्मल हम कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें यही प्रोसेस अपनाते हैं। तो यहाँ पे इसे ऐसे मिला देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इसमें हम गरम मसाला का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि हम इसमें डालेंगे Maggi masala-ae-magic, जो इसके टेस्ट को एक अलग लेवल पे लेके जाएगा। तो यहाँ पे हम जीरा धनिया डाल के इसे ऐसे मिला देंगे और ढक के हम इसे दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट जैसे ही हो जाएगा हम पैन का ढक्कन हटाएंगे, इसे एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मसाला हमने भून लिया है, ये देखिए। तब हम इसमें डाल देंगे पालक का पेस्ट। तो यहाँ पे ये पालक का पेस्ट डाल देती हूँ मैं। इसे हम अच्छे से मिला देंगे मसालों के साथ। तो पालक को हमने ब्लांच करके रखा है, मसालों को हमने भून लिया है, तो इसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पे पैन को कवर कर देंगे और दो मिनट इसे धीमी आंच पे पकने देंगे। जैसे ही दो मिनट हो जाएंगे पैन का ढक्कन हटाए, इसे हम एक बार मिक्स करेंगे। तो हमने यहाँ पे पालक को मसालों के साथ भून लिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है, दो बार में डालें, उससे आपको ग्रेवी की थिकनेस का अंदाज़ा रहेगा। तो एक कप मैंने पहले पानी डाला है, इसे ऐसे मिला दें। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो करी है वो थोड़ी थिक लग रही है, तो मैं एक चौथाई कप पानी और ऐड करती हूँ। तो सवा कप पानी इस क्वांटिटी के लिए एकदम परफेक्ट है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक की क्वांटिटी कम रखिए क्योंकि हम इसमें Maggi masala-ae-magic इस्तेमाल करेंगे ना, जिसमें नमक रहता है। तो यहाँ पे नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद हम इसमें ये फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर डालने के बाद हमें इसे बस दो मिनट धीमी आंच पे पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाएं। तो पनीर डालने के बाद इसे हल्के हाथों मिक्स करें। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो या फिर लो मीडियम रखना है। पैन को हम यहाँ पे कवर कर देंगे और दो से ढाई मिनट धीमी आंच पे पकने दें। बस हमारी पालक पनीर जो है वो बनके तैयार हो जाएगी।
तो ये हमारी palak paneer जो है वो बन के तैयार है। तो आप चाहिए तो इसे ऐसे सर्व करें। ठंडे होने के बाद ग्रेवी की थिकनेस और ज़्यादा होगी, इसीलिए आप बहुत ज़्यादा गाढ़ा पहले ही नहीं करें। तो ये हमारी घर वाली palak paneer बन के तैयार है। और इसी palak paneer को अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल बनाना है तो आप इसमें Fresh cream डालें। Fresh cream से पालक की जो थिकनेस है वो अच्छी हो जाती है, कलर भी ब्राइट हो जाता है और टेस्ट भी बहुत ही अमेजिंग आता है। अगर आपके पास Fresh cream नहीं है तो Fresh cream की जगह आप दूध की मलाई को ब्लेंड करके और उसके बाद इसमें मिला दें। तो ये हमारा palak paneer ऑलमोस्ट बन के तैयार है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है Maggi masala-ae-magic.
जैसा कि हमें पता है कि Maggi masala-ae-magic हमारे हर दिन के खाने के टेस्ट को बनाता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। जब आप रोज़ खाना बनाते हैं तो आप उसमें ढेर सारा प्यार डालते हैं और इसमें Maggi masala-ae-magic आपका साथ देता है, जो आपके खाने के टेस्ट को कमाल बनाता है। बच्चों को मसाला ए मैजिक से बनी हुई सब्जियों का टेस्ट बहुत पसंद आता है और आप इसे किसी भी ड्राई सब्जी, दाल या ग्रेवी डिश में ऐड कर सकते हैं। अक्सर पैकेट खोलने के बाद जब हम मसाला रखते हैं तो कभी-कभी मॉइस्चर की वजह से वो ख़राब होने लगते हैं, जिसकी वजह से उसका टेस्ट और अरोमा कम होने लगता है। इसीलिए Maggi masala-ae-magic ने लॉन्च किया है ये brand new pack Maggi masala magic bag in the box. इसमें है 25-25 ग्राम के दो सैचे, क्योंकि जब आप एक यूज़ करेंगे तो दूसरा सैचे फ्रेश और एयर टाइट रहेगा। ये आपके नज़दीकी ग्रॉसरी स्टोर में बयालीस रुपए की इंट्रोडक्टरी प्राइस में अवेलेबल है। तो अभी मैं इसे डाल देती हूँ सब्जी में।
तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच हम ये Maggi masala-ae-magic डाल देंगे। और मसाला डालते ही ना इससे इतनी अच्छी खुशबू आएगी कि क्या बताऊँ। अगर आपने पहले ट्राई किया होगा तो आपको पता है कि इस मसाले का एक मैजिक ही अलग है। तो यहाँ पे मसाला डालने के बाद इसे ऐसे मिला दें और ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही एरोमेटिक palak paneer जो है वो बन के तैयार हो गया है। जब आप Maggi masala-ae-magic डाल के palak paneer बनाएंगे ना तो घर का हर मेंबर दौड़ के आएगा किचन में। और ये देखिए है ना, एकदम ज़बरदस्त लग रहा है। तो आप चाहिए तो इसे ऐसे सर्व करें या फिर इसको और भी टेस्टी बनाना है तो आप इसमें थोड़ा सा paneer घिस के डाल दें और थोड़ा सा क्रीम से गार्निश कर दें। ये देखिए, बस घर वाली डिश को मैं रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने का तरीका बता रही हूँ और कुछ भी नहीं, ये करना इसमें ऑप्शनल है। तो यहाँ पे ये paneer डाला मैंने और इसके ऊपर थोड़ा सा Fresh cream डाल दे। Fresh cream palak paneer में बहुत ही अच्छा टेस्ट लेके आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। ये देखिए, तो ये हमारा रेस्टोरेंट से अच्छा palak paneer जो है वो बन के तैयार हो गया है। आप चाहिए तो इसे ऐसे सर्व करें या फिर अच्छे से मिक्स करके उसके बाद सर्व करें। तो हम यहाँ पे गैस को बंद करते हैं और चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व करने के लिए आप इसे एक सर्विंग प्लेट या बोल में निकाल लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि palak paneer का टेक्सचर और कलर कितना परफेक्ट आया है और टेस्ट तो पूछिए मत। अगर आपने इस तरीके से palak paneer एक बार बना लिया ना तो हर बार आप palak paneer ऐसे ही बनाएंगे। तो ये हमारा सुपर टेस्टी palak paneer बनके तैयार हो गया है। तो आप क्या करें ना कि लास्ट में थोड़ा सा और इसे डेकोरेशन का तरीका मैं बताती हूँ, ये इसमें ऑप्शनल है। तो यहाँ पे थोड़े से ऐसे एक दो paneer के टुकड़े रख दें और लास्ट में इसके ऊपर थोड़ा सा हम paneer घिस देंगे। तो बस ये हमारा सुपर टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग palak paneer बनके तैयार हो गया है, जिसे आप नान, कुलचा, पराठा किसी चीज़ के साथ खाएं, सबके साथ ये अमेजिंग जाता है। तो रेस्टोरेंट वाली डिशेज़ आप घर पे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो है ना ये मज़ेदार रेसिपी।
तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये पालक पनीर की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और ऐसे ही डिलीशियस रेसिपीज़ के लिए आप W W W dot Maggi dot in visit करें।